दिल्ली में हुए कथित शराब घोटाला मामले में पूछताछ के लिए प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी के तीसरे समन पर भी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल नहीं पहुंचे। जिसके बाद जांच एजेंसी को CM केजरीवाल ने चिट्ठी लिखी है। उन्होंने पेश न होने के पीछे कारण बताते हुए लिखा कि वह अभी राज्यसभा चुनाव में व्यस्त है। साथ ही कहा कि वह किसी भी सवाल का जवाब देने के लिए तैयार है। सूत्रों के हवाले से शराब घोटाले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की आशंका के बीच ईडी अब उन्हें चौथा समय भेजने की तैयारी करी है, जिसके बाद आपके बड़े-बड़े नेता केंद्र सरकार पर हमलावर हैं। उनका कहना है कि हमारी आम आदमी पार्टी को केंद्र सरकार खत्म करना चाहती है। झूठे आरोप लगाकर हमारे नेताओं को जेल में डाला जा रहा है और ईडी निष्पक्ष होकर जांच करने के बजाय केंद्र सरकार के द्वारा बनाई गई रणनीति पर कार्य करी है। वहीं आपके इन आरोपों पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष किशोर गोहरी ने भी पलटवार किया है और कहा है कि आतिशी सौरभ भारद्वाज और उनके मुखिया अरविंद केजरीवाल या आपके दूसरे नेताओं को मनोहर कहानियां गढ़ने में बहुत मजा आता है। आपके लिए सत्ता महत्वपूर्ण है, कानून नहीं। एमपी चुनाव महत्वपूर्ण है, कानून नहीं। गुजरात दौरा जरूरी है, लेकिन देश की जांच एजेंसियों के लिए आपके पास टाइम नहीं है। अरविंद केजरीवाल अपने आप को कानून से ऊपर मानते हैं शायद, तभी ईडी जैसी जांच एजेंसियों को नकार रहे हैं। अगर आपने कोई घोटाला नहीं किया है तो आपको ईडी के सामने पेश होने में कौन सा डर सता रहा है केजरीवाल जी? और क्या कुछ कहा, आइए सुनाते हैं इस रिपोर्ट में।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को तीन बार ईडी ने समन भेजा और तीनों बार ईडी के समन को दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इग्नोर कर दिया। हमारे साथ इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए NCP पार्टी अजीत पवार गुट के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष किशोर गोहरी जी हैं और दिल्ली में कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की एक सब जन संवाद भी शुरू हो गया है, लोगों के बीच में जा रहे हैं और मैं भी केजरीवाल के स्टिकर दिए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि लोगों का समर्थन मिल रहा है और लोग ये कह रहे हैं कि मैं भी केजरीवाल। और अब केजरीवाल जी ये भी कह रहे हैं कि भाई हम जेल से सरकार चलाएंगे। सर क्या कुछ कहेंगे, आप दिल्ली में दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष बने NCP के, 22 साल आपको पार्टी में हो गए हैं और दिल्ली की स्थिति आप देख रहे हैं, जहां दिल्ली मॉडल की बात की जाती है वहीं अब दिल्ली सरकार यानी आम आदमी पार्टी पर करप्शन का आरोप लग रहा है और दो मंत्री और एक सांसद जेल में भी हैं और अब ईडी ने आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को भी समन भेजा है जिन्होंने इग्नोर कर दिया है। क्या मानते हैं आप, करप्शन हुआ है कि नहीं हुआ है?
देखो, अगर करप्शन नहीं हुआ तो केजरीवाल जी पहले समन पे ही चले जाते।
क्या केजरीवाल जी आपको न्यायपालिका की इज्जत नहीं करनी चाहिए? आप एक CM होके क्या आपको ईडी का कहना नहीं मानना चाहिए? अगर आपको कोई सच्चाई है तो आप जाके ईडी के सामने क्लियर करो ना उस प्रॉब्लम को। इसका मतलब आप चोर हो, आप झूठे हो, इसीलिए आप नज़रें चुरा रहे हो ईडी से। चार चार समन इशू हो गए, आप जा नहीं रहे हो। इससे जनता के ऊपर क्या असर होगा?
हम्म।
जब एक स्टेट का CM कानून को ताक पे रख रहा है तो जनता क्या करेगी उसी?
वो ये कह रहे हैं कि हमारी पार्टी और हम कट्टर ईमानदार हैं, हमारे नेता कट्टर ईमानदार हैं। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर केंद्र सरकार यानी बीजेपी हमसे डर रही है, इसलिए तमाम एजेंसियां हमारे नेताओं के पास भेज रही हैं।
ये तो बेकार की बातें हैं केजरीवाल जी, कौन किससे डर रहा है ये नहीं समझ आ रही। मुझे तो ये लग रहा है कि आपको डर लग रहा है कि आप जा रहे हो, वाकया में आप जा रहे हो। अब 2025 में आप नहीं आ रहे हो, अब जाने की तैयारी करो, हम आ रहे हैं। जनता को पता है सबको कि किशोर गोहरी जो बोलता है वो करता है। 22 साल से ना झूठ बोला ना बोलूँगा, ना बदला ना बदलूंगा। ऐसे ही जैसे जनता की सेवा करता आया हूँ वैसे करूँगा।
गोपाल राय जी ने आज मीटिंग की है सचिवालय में, उन्होंने ये कहा है कि एक बड़ा जन सैलाब केजरीवाल जी के समर्थन में आ रहा है, आम आदमी पार्टी के समर्थन में आ रहा है, और अब चार साल के बाद उनको दिल्ली के गांव याद आ रहे हैं। क्या मानते हैं, चुनाव करीब है इसलिए?
देखो, चार साल उनको फुर्सत नहीं थी।
हम्म।
देखो, जो चार साल में उन्होंने गुल खिलाया उसी के रिजल्ट में तो सिसोदिया जी अंदर गए हैं, जैन साहब अंदर गए हैं, अब केजरीवाल जी की बारी है।
हम्म।
ठीक है, अगर वो चार साल में करप्शन के चक्कर में ना पड़े होते, गांव सोचा होता उन्होंने, तो गांव में बहाली ना होती क्या? क्या चार साल खत्म हो गए, एक साल लास्ट वाला रह गया, अब याद आया उनको कि उन्होंने गांव के काम इसलिए करने हैं कि उनको वोट चाहिए? ये वोट की राजनीति कर रहे हैं या जनता की सेवा कर रहे हैं?
तो दिल्ली की जन, दिल्ली मतलब आम आदमी पार्टी को दिल्ली की जनता जिताती क्यों आई है फिर?
देखो, जनता जनार्दन तो एक ये समझ लो कि भोली है, उन्होंने विश्वास किया कि ईमानदार आदमी है, उनको क्या पता ये ईमानदार नहीं, सबसे बड़ा बेईमान आदमी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अजीब बेईमानी करी तभी तो डर रहे हो।
हम्म।
कहते हैं ना चोर की दाढ़ी में
ईडी को इग्नोर क्यों कर रहे हैं वो?
ये तो चोर हैं इसीलिए कर रहे हैं ना। ईडी का क्या सम्मान नहीं करना चाहिए?
हम्म।
ईडी ने अगर कोई ऑब्जेक्शन लगाया तो किसी बेस पे लगाया होगा ना। और चार समन इशू कर दिए ईडी ने, चौथे समन पे भी आप इग्नोर कर रहे हो।
हम्म। तो सुना आपने, किशोर गोहरी जी हैं NCP पार्टी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष। इनका ये कहना है कि 2025 में आम आदमी पार्टी जाने वाली है और NCP आने वाली है, लेकिन ये आने वाला वक्त बताएगा, क्योंकि जनता जनार्दन है, वो किसको जिताती है, कौन सा उनको मुख्यमंत्री चाहिए, कौन सी पार्टी चाहिए, क्योंकि करप्शन के आरोप लगातार आम आदमी पार्टी पे लग रहे हैं, उनके मंत्रियों पे लग रहे हैं और अब डायरेक्ट CM केजरीवाल के ऊपर भी लग चुके हैं आरोप। आपकी क्या प्रतिक्रिया है इस खबर पर, हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। कैमरामैन अमन के साथ ब्रजेश कुमार, दिल्ली।